हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को। हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं 2 जून 2020 की पांच बड़ी भर्तियों की अपडेट। यहाँ पर पोस्ट है junior assistant officer, apprentice and others, जिनके लिए ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया के लिए वैकेंसीज है और इन वैकेंसीज पर अप्लाई करने के लिए कम से कम बारहवीं या ITI या डिग्री या Diploma होना ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप इन पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना ज़रूरी है, आपको यहाँ पर कितनी सैलरी मिलने वाली है, सिलेक्शन आपका किस बेस पर होने वाला है, आप इन भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो, जो कि ये पूरी Details आगे इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों, अब मैं आपको इन पांच बड़ी भर्तियों की complete details step by step provide कराने जा रहा हूं। तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए। फर्स्ट नंबर पर हम बात कर लेते हैं OSSC Recruitment 2020 के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन है Orissa staff selection commission. Post है Junior Assistant, जिसके लिए 125 वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए 21 से 30 साल का होना ज़रूरी है और इस भर्ती के लिए बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कर सकते हैं बिना किसी एप्लीकेशन फ़ी के। सिलेक्शन आपका written test, computer skill test और सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के द्वारा होने जा रहा है। सैलरी आपको मिलने वाली है आठ हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये पर मंथ। जॉब लोकेशन है उड़ीसा। मेल फीमेल कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि है आठ छः दो हज़ार बीस। ऑफिशियल वेबसाइट है O S S C dot G O V dot in. जी हाँ दोस्तों, इसी ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा आप इस भर्ती के लिए नोट अप्लाई कर सकते हो। सेकंड नंबर पर हम बात कर लेते हैं CIPET Recruitment 2020 के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन है Central Institute of Plastic Engineering and Technology. Post है senior officer, officer, technical officer, assistant officer, assistant technical officer, administrative assistant और Technical Assistant, जिनके लिए सत्तावन वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए मैक्सिमम एज दे रखी है, जो कि पोस्ट वाइज इस प्रकार है। Senior Officer के लिए चालीस साल, Officer और Technical Officer के लिए पैंतीस साल, ऑल अदर पोस्ट के लिए बत्तीस साल मैक्सिमम एज रखी गई है। अप्लाई करने के लिए एजुकेशन में Graduate Degree या पोस्ट Graduate Degree होना ज़रूरी है। आप इस भर्ती के लिए बिना किसी एप्लीकेशन फ़ी के अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन आपका रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट और प्रैक्टिकल टेस्ट और इंटरव्यू के द्वारा होने जा रहा है। सैलरी आपको मिलने वाली है लेवल तीन, लेवल सात, लेवल दस और लेवल ग्यारह के हिसाब से। ऑल इंडिया के लिए वैकेंसीज है। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कर सकते हैं offline. Offline application form submit करने के लिए एड्रेस है the directorate administration CIPET head office T V K industrial estate Guindy Chennai six triple zero three two. और एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए लास्ट डेट है पंद्रह छः दो हज़ार बीस। ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot CIPET dot G O V dot in. दोस्तों थर्ड नंबर पर हम बात कर लेते हैं बिजली विभाग भर्ती के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन है power grid corporation of India limited, जिसको PGCIL भी कहा जाता है। पोस्ट है Apprentice और इस पोस्ट के लिए 148 वैकेंसीज निकली है। अप्लाई करने के लिए एज लिमिट आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन से चेकआउट कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए एजुकेशन में कम से कम ITI या डिग्री या Diploma होना ज़रूरी है। और इस भर्ती के लिए भी आप बिना किसी आवेदन शुल्क के अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन आपका इंटरव्यू के द्वारा होने जा रहा है। सैलरी आपको मिलने वाली है ग्यारह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ। जॉब लोकेशन है ऑल इंडिया। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए अंतिम तिथि है चौदह छः दो हज़ार बीस और तीस छः दो हज़ार बीस। अप्लाई करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot power grid India dot com. दोस्तों फोर्थ नंबर पर हम बात कर लेते हैं स्वास्थ्य विभाग भर्ती 2020 के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन है गुरु तेग बहादुर हॉस्पिटल। पोस्ट है Junior Resident, जिसके लिए छियासठ वैकेंसी निकली है। अप्लाई करने के लिए मैक्सिमम एज दे रखी है, जो कि कैटेगरी वाइज इस प्रकार है। एस सी एस टी के लिए पैंतीस साल, ओ बी सी के लिए तैंतीस साल, पी एच कैटेगरी कैंडिडेट के लिए चालीस साल और E W S U R category के लिए तीस साल मैक्सिमम एज रखी गई है। अप्लाई करने के लिए एजुकेशन में MBBS Degree और साथ ही साथ डीएमसी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। इस भर्ती के लिए भी आप बिना किसी आवेदन शुल्क के अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन आपका वॉक इन इंटरव्यू के द्वारा होने जा रहा है। सैलरी आपको मिलने वाले है छप्पन हज़ार सौ रुपये पर मंथ। जॉब लोकेशन है दिल्ली, बट ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपको वॉक इन इंटरव्यू में पार्टिसिपेट करना होगा। वॉक इन इंटरव्यू कंडक्ट होने जा रहा है तीन छः दो हज़ार बीस को। वॉक इन इंटरव्यू में पार्टिसिपेट करने के लिए वेन्यू है रूम नंबर तीन सौ दस, third floor, administrative block, G T B H. दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है health dot Delhi G O V T dot N I C dot in. दोस्तों फाइव नंबर पर हम बात कर लेते हैं I C F R E Dehradun recruitment 2020 के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन है Indian Council of Forestry Research and Education post है कंजर्वेटर फॉरेस्ट और Deputy Conservator Forests, जिसके लिए अड़तीस वैकेंसीज निकली है। यहाँ दोस्तों यहाँ पर अड़तीस वैकेंसियों पर भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती पर अप्लाई करने के लिए एज लिमिट आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन से चेकआउट कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए कम से कम आईएफएस या एफएस ऑफिसर होना ज़रूरी है और अप्लाई करते समय आपको यहाँ पर ऑल कैटेगरी कैंडिडेट को पाँच सौ रुपये जमा कराने होंगे। एप्लीकेशन फ़ी के रूप में एप्लीकेशन फ़ी जमा हो सकती है डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा। सिलेक्शन आपका इंटरव्यू के द्वारा होने जा रहा है। सैलरी आपको ऑर्गेनाइजेशन रूल के हिसाब से मिलने वाली है। ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कर सकते हैं ऑफलाइन। ऑफलाइन अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए एड्रेस है Secretary India Council of Forestry Research and Education, P O New Falls, Dehradun two four eight double zero six. जी हाँ दोस्तों, इसी ऑफिशियल एड्रेस पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है। एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए लास्ट डेट है पंद्रह सात दो हज़ार बीस। ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot I C F R E dot G O V dot in. दोस्तों दोस्तों ये थी इन पांच बड़ी भर्तियों की कंप्लीट Details. अगर अब भी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इन भर्तियों के ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेकआउट कर सकते हो। ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक्स मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूँ, वहाँ से आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इन भर्तियों के बारे में पूरी डिटेल आसानी से चेकआउट कर सकते हो और फिर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्तियों की अपडेट लेकर आने वाले हैं।